दोस्तों, सबसे पहले आपको durga puja और vijayadashmi की ढेर सारी बधाइयां। अब दुनिया में एक से एक इनोवेटर हुए हैं। अपना इलॉन मस्क भाई सस्ते दामों में रॉकेट बनाता है, टेस्ला की बैटरी ऑपरेटेड कार बनाता है। दुनिया में एक से एक साइंटिस्ट हुए हैं। कोई साइंटिस्ट इंसान की लाइफस्टाइल को अच्छा करने के लिए एक इक्विपमेंट बनाता है, लेकिन अपने यहाँ का आदमी इनोवेशन के नाम पे चूतिया बनाता है। इनोवेशन के नाम पे चूतिया कैसे फैलाया जाता है, इसका बेस्ट एग्जाम्पल हमारे देश में अक्सर देखने को मिलता है। अभी durga puja चल रही है, तरह तरह के पंडाल बनाए गए, जगह जगह लाइटिंग की अनोखी व्यवस्था की गई है, लोगों ने तरह तरह के इनोवेशन किए हैं, बुर्ज खलीफा भी बनाया गया है। लेकिन कलकत्ता में एक जगह माता को 20 ग्राम सोने का मास्क पहनाया गया है, जो कि सबसे बड़ा इनोवेशन है। बहुत बढ़िया। कोरोना एक बीमारी है, इंसानों को इससे खतरा है, लेकिन हमने माता को ही मास्क पहना दिया। मतलब हम ये कहना चाह रहे हैं कि माता को भी उससे डरने की जरूरत है। हमारी जिंदगी में जब प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा हो जाती हैं, जब हम उनके सामने घुटने टेकने वाले होते हैं, तब हम माता के दरबार में जाते हैं कि माता हमारी रक्षा करो, हमारी जिंदगी में खुशियां लाओ। और हम उसी माता को मास्क पहना रहे हैं क्योंकि माता को भी कोरोना से बचने की जरूरत है। awareness और सिंबलिज्म के नाम पे हम ऐसा चुतियापा कर रहे हैं कि हमारा दिमाग काम करना बंद कर चुका है। माता ने शुंभ निशुंभ और महिषासुर जैसे राक्षसों का वध किया, उनका संहार किया और उन्हें कोरोना जैसी बीमारी से डरने की जरूरत है। कई जगह मैंने सोशल मीडिया पे देखा कि sri ram जी मास्क पहन के रावण को तीर से मार रहे हैं, उनका वध कर रहे हैं। बहुत बढ़िया भाई, sri ram जी विष्णु के अवतार, उनको भी कोरोना से डरने की जरूरत है। सिंबलिज्म के नाम पे एक दिन ऐसा हुआ कि माता के हाथ में अस्त्र शस्त्र की जगह सैनिटाइजर, वैक्सीन, मास्क, स्ट्रेचर, यही सब चीजें मिलेंगी आपको। किसी दिन ऐसा होगा कि sri ram जी तीर धनुष की जगह कोरोना का वैक्सीन और सैनिटाइजर लेकर के रावण का वध कर रहे होंगे।
अज्ञान में छिपी आत्मा नहीं दिखती।
जिंदगी में awareness फैलाना बहुत अच्छी बात है, सिंबलिज्म रखना बहुत अच्छी बात है, बुराई पे अच्छाई की जीत को साबित करना बहुत अच्छी बात है, लेकिन भगवान को मास्क पहनाना, भगवान के हाथ में सैनिटाइजर पकड़ाना, भगवान के हाथ में ऑक्सीजन सिलेंडर पकड़ाना, ये कहाँ का इनोवेशन है भाई? जिंदगी में awareness फैलाओ, चुत्ता नहीं।